Hello everyone, welcome to my channel GK cafe. इस वीडियो में डिस्कस करेंगे SSC CHSL 2020 की expected cut off के बारे में कि कट ऑफ ओवरऑल क्या रह सकती है इस बार के, क्योंकि करंट सिनेरियो के हिसाब से देखेंगे तो एग्जामिनेशंस को लेकर बहुत अलग अलग टाइप की बातें रही हैं, ठीक है, और इसको लेकर डिमांड भी थी तो मैं इसके ऊपर एक वीडियो लेकर आया हूँ। इस वीडियो में डिस्कस करेंगे expected cut off क्या रहेगी, दो तीन चीज़ें जो इंपॉर्टेंट है, लेवल ऑफ एग्जामिनेशन वो हर सब्जेक्ट के हिसाब से देखेंगे कि मैथ्स में क्या रहा था, रीजनिंग में क्या रहा था, ठीक है। इसके बाद देखेंगे वेरिएशन कुछ ज़्यादा था कि नहीं, क्योंकि वेरिएशन बहुत वैल्यू करता है हमारे एसएससी के एग्जामिनेशन में, क्योंकि अगर वेरिएशन ज़्यादा है तो नॉर्मलाइजेशन फैक्टर बहुत ज़्यादा काम करता है और इसमें कई ऐसे स्टूडेंट को फ़ायदा मिल जाता है जहाँ पर जिनकी हार्ड शिफ्ट होती है। तो ओवरऑल सभी चीज़ों को डिस्कस करेंगे और लास्ट ईयर की जो कट ऑफ है उसके साथ भी थोड़ा हम कंपेयर करेंगे कि इसके साथ क्या है, क्योंकि ओवरऑल सिनेरियो देखेंगे तो बिल्कुल सेम ही है दोनों का। लास्ट ईयर की कट ऑफ की वैकेंसीज आप देख लीजिए, नंबर ऑफ एप्लीकेशन सेम ही है बिल्कुल, और वैकेंसी सबसे ज़्यादा मायने रखती है जो इक्वल है, ठीक है। तो इन सभी चीज़ों पर फैक्टर पर डिपेंड देखेंगे कि level of examination, cut off, last year वगैरह जो भी हम सभी को कंपेयर करके देखेंगे इस वीडियो में, तो बहुत डिटेल में दिखेगा। और जहाँ तक मैं बता रहा हूँ एक्सपेक्टेड इसी के अराउंड रहेगी, ज़्यादा हेर फेर देखने को नहीं मिलेगा, ठीक है। तो सबसे पहले क्या देखते हैं लास्ट ईयर की कट ऑफ के हिसाब से कि एसएससी के सीएचएसएल एग्जामिनेशन में क्या रही थी। यूआर कैटेगरी की रही थी अगर, तो यूआर की हम देखें तो 159 थी, ओबीसी की अगर हम देखें तो लगभग 156 थी, ईडब्ल्यूएस की हम देखें तो 149 थी, और एससी और एसटी की थी, एससी की आपकी थी 136, एसटी की थी आपकी 127। तो ओवरऑल अगर हम देखें कट ऑफ का सिनेरियो लास्ट ईयर के हिसाब से ये था, ठीक है। और आप सभी जानते होंगे क्वालिफाई कितने बच्चे करे थे, लगभग 44,000 इतने बच्चों ने क्वालिफाई किया था लास्ट ईयर जो आपके सीएचएसएल के एग्जामिनेशन हुए थे, टीयर फर्स्ट के एग्जामिनेशन के हिसाब से हम बता रहे हैं। और वैकेंसी लगभग जितनी इस बार रही है उतनी ही है अराउंड, अगर हम देखें तो सैंतालीस सौ कुछ समथिंग थी और इस बार भी उतनी है वैकेंसी। बहुत कम आप देखेंगे कि फेरबदल हुआ है वैकेंसीज़ में, क्योंकि देखिए आप कितने भी लास्ट के कुछ साल के देखेंगे तो ओवरऑल SSC CHSL examination में 5000 के अराउंड ही आपकी वैकेंसी आती हैं, जो अराउंड इतनी है, थोड़ी बहुत कम हुई है लगभग 200-300, बट जितनी 2-3 साल से आप देखेंगे, आप 5-6 साल से देखेंगे तो पाँच आपका 5000 की जो वैकेंसी है उसी में रहती है। तो ये चीज़ें आपको समझ में आ गई होगी। तो ओवरऑल देखें तो लास्ट ईयर के हिसाब से कंपेयर करना बहुत आसान हो जाएगा, क्योंकि वैकेंसी बिल्कुल सेम है और नंबर ऑफ एप्लीकेशन भी लगभग सेम ही है। लगभग 37 लाख बच्चों ने अप्लाई किया था इस बार, और ये नंबर ज़्यादा मायने नहीं रखता, मायने रखता जो एस जो सीरियस एस्पिरेंट है वो किस हिसाब से इसमें कम्पीट कर रहे हैं, ठीक है। तो करंट सिनेरियो मैंने आपको बता दिया। अब देखिए मैं आपको कुछ चीज़ें जो मेजर चीज़ें हैं वो पहले बता दूं। इस बार के एग्जामिनेशन में अगर हम सब्जेक्ट वाइज देखें तो मैथ्स का लेवल ऐसे बोल सकते हैं लास्ट ईयर के कंपैरिजन अच्छा था। कई शिफ्ट में देखिए बहुत ज़्यादा वेरिएशन था, वो मैं आपको आगे डिस्कस करूँगा। बट सबसे जब जो इम्पोर्टेंट है, मैथ्स में कई जगह आप शिफ्ट देखेंगे तो बहुत ही वेरिएशन देखने को मिला है, जहाँ पे बहुत ही लो लेवल की मैथ्स पूछी गई है कई जगह, तो कई जगह बहुत ही अच्छे लेवल की, अच्छे लेवल मतलब ऐसा भी नहीं है बिल्कुल टफ लेवल की, बट हाँ मॉडरेट से थोड़ा ऊपर लेवल था, जिसमें थोड़ा टाइम कंज्यूमिंग क्वेश्चन आए थे मैथ्स की बात में अगर बोलूँ तो। मॉडरेट से लेके आप थोड़ा बोल सकते हैं डिफिकल्ट लेवल में इसका वेरिएशन देखने को मिला था मैथ्स सब्जेक्ट में। बात दूसरा हम करें इंग्लिश का, तो देखिए इंग्लिश सेम ही रही है जैसे लास्ट ईयर रही है, और दो तीन साल से हम देख रहे हैं कि एसएससी का कोई भी एग्जामिनेशन हो, चाहे सीजीएल हो, सीएचएसएल हो, उसमें इंग्लिश का एक लेवल बिल्कुल मेंटेन होकर चल रहा है, वो भी ईजी लेवल की पूछी जा रही है। ठीक है, इसके बाद हम बात करते हैं रीजनिंग का। देखिए रीजनिंग में भी यही वेरिएशन को देखने को मिला है। ज़्यादातर कई शिफ्टों में देखेंगे तो ईजी ही रीजनिंग पूछी गई थी, कई लोगों ने बोला था कि इस बार टफ पूछी गई, तो मुझे तो इतना कुछ खास लगा नहीं कि टफ थी। हाँ, कुछ ऐसी थी जो कैलकुलेटिव थी। कैलकुलेटिव मीन्स होता है जैसे सिटिंग अरेंजमेंट, पजल की कुछ क्वेश्चन एक आध ऐसे आ गए थे, बट अगर हम ओवरऑल देखें तो मॉडरेट से डिफ़िकल्ट लेवल के बहुत ही कम देखा गया है। बट हाँ, कुछ शिफ्टों में रीजनिंग का लेवल थोड़ा बहुत अच्छा था कंपैरिजन अगर हम लास्ट ईयर की रीजनिंग को देखें तो। तीन सब्जेक्ट मैंने आपको क्लियर कर दिए। लास्ट हम जीके बात करें तो देखिए जीके का लेवल ऑलमोस्ट आप देखेंगे लगभग 2018 से बिल्कुल ही लेवल अलग हो गया है। जैसे पहले हुआ करता था रिपीटेड क्वेश्चन ज़्यादा पूछे जाते थे, हालांकि इस बार भी पूछे गए थे, बट इतना लेवल पहले के कंपैरिजन थोड़ा बहुत बढ़ा है और ये हमेशा से बढ़ता आ रहा है। 2018 से आप देखेंगे तो 2016 2017 में इतना लेवल नहीं हुआ करता था, बट अगर आप एक कंसिस्टेंटली देखेंगे तो 2017 से जीके का लेवल थोड़ा बहुत वेरिएशन मिला है वहाँ पर। तो इस बार भी बिल्कुल ही मैं बोलूँगा जो आपका पिछले साल की जैसे पूछी गई थी जीके की क्वेश्चंस वैसे ही थे। एक दो क्वेश्चन बिल्कुल मानेंगे कि थोड़े बहुत टफ थे, जैसे अगर आप पूरे 25 क्वेश्चन में से उठा के देखेंगे तो लगभग 6 से 7 क्वेश्चन जीके के अच्छे लेवल के थे। ये नहीं बोल सकते कि बिल्कुल कराने लायक क्वेश्चन नहीं थे। तो बहुत लोगों ने इसमें हवा बनाया कि बहुत ज़्यादा टफ I थी, तो ऐसा भी कुछ नहीं है। 15 से 16 क्वेश्चन तो ईजिली कोई भी कर सकता था, क्योंकि नंबर ऑफ रिपीटेड क्वेश्चन भी बहुत थे और मैंने इसके ऊपर एक प्रॉपर वीडियो बनाई थी, तो ज़्यादा डिटेल में आपको बताऊंगा नहीं। तो अगर एक ओवरव्यू के हिसाब से बताऊं तो इस बार कुछ वेरिएशन देखने को मिला है तो मैथ्स में ही देखने को मिला है और थोड़ा बहुत रीजनिंग में, नहीं तो बिल्कुल सेम पैटर्न जैसे पैसे आपके पिछले साल के पूछे गए थे, चाहे सीजीएल हो सीएचएसएल हो, सेम ही पूछा गया था। ये आपको ओवरऑल मैंने आपको बता दिया लेवल ऑफ एग्जामिनेशन। अब देखिए वेरिएशन बहुत मैंने आपको बोला है, कुछ शिफ्टों में तो बहुत अच्छे लेवल के क्वेश्चन पूछे गए थे। अब मैं डिस्कस कर रहा हूँ वेरिएशन के बारे में, जो नॉर्मलाइजेशन फैक्टर आपका काम करेगा। तो इसमें क्या है कि कई शिफ्ट बहुत ही ईजी लेवल की पूछी गई थी, जिसमें बहुत अच्छों ने, जितने बच्चे थे उन्होंने अच्छे से स्कोर किया है। कुछ ऐसी शिफ्टें पूछी गई थी जिसमें मैथ्स का लेवल भी अच्छा था, रीजनिंग भी थोड़ी बहुत अच्छी थी और जी के तो ओवरऑल जो आपकी आई रही है वैसी थी।
ठीक है, तो इसका मतलब यह है कि कुछ शिफ्टों में बहुत ज़्यादा अंतर देखने को मिला है, तो नॉर्मलाइजेशन फैक्टर इसमें बहुत काम करेगा। ऐसा नहीं है कि बिल्कुल हल्का फुल्का रहेगा, मेंटेन बिल्कुल नहीं था। और सबसे बड़ी बात, लोगों को इशू इसलिए आया है क्योंकि पोस्टपोन हो गया था एग्जामिनेशन कुछ शिफ्टों में, और जिनका बाद में एग्जामिनेशन हुआ उनको बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम हुई है, क्योंकि जीके इसलिए टफ मानी जा रही है क्योंकि देखिए करंट अफेयर 2020 के पूछे गए थे, तो यही मेन कारण था जो मैंने आपको बोला था कि 2020 के भी करके जाना, क्योंकि 2020 के क्वेश्चन ज़रूर आएंगे क्योंकि पोस्टपोन हुआ था एग्जामिनेशन। ये मैंने आपको पहले ही बोला था कई लोगों को, पर लोगों ने कई लोगों ने इसमें अमल नहीं किया, तो इसमें ज़्यादातर लोगों को दिक्कत हुई है। ठीक है, तो ओवरऑल मैंने आपको समझा दिया, वेरिएशन ज़रूर मिलेगा, नॉर्मलाइजेशन में बहुत ज़्यादा फ़र्क मिलेगा। कई शिफ्टें बिल्कुल एक पहले हिसाब से चल रही हैं, कईयों में बहुत ऊपर नीचे अंतर देखने को मिला है। तो एटलीस्ट मैं बोलूँगा तो चार नंबर का तो नॉर्मलाइजेशन फैक्टर करेगा, एटलीस्ट बढ़ेंगे जिनके शिफ्टों में थोड़ा वेरिएशन है। और मैक्सिमम अगर हम देखें तो बीस या पच्चीस मार्क्स का ज़रूर आप देखेंगे कि थोड़ा एज मिल रहा है जो हार्ड शिफ्ट वाले बच्चे हैं। ठीक है, तो ओवरऑल आपको समझ में आ गई होगी, नॉर्मलाइजेशन फैक्टर भी मैंने आपको क्लियर कर दिया। अब लास्ट जो मैं आपको बता देता हूँ, जो एवरेज अटैम्प्ट रहा है, आप कहीं भी देख लीजिए, किसी भी की बहुत से टीचर्स ने इसके ऊपर अपना एक तरीके से पोल कराया था। ठीक है, बट मैं आपको एक जगह देखूँ, मैं आपको बहुत क्लियरली बताऊंगा, बहुत से स्टूडेंट ने मुझे मैसेजेस किए हैं, बहुत मैसेजेस आए हैं, तो लगभग मैं आपको बोलूँ तो एवरेज बोला जाए तो जितने स्टूडेंट थे, बहुत मैसेजेस थे, मैं आपको बोल रहा हूँ, आप मेरे कमेंट बॉक्स में भी देख सकते हैं, लगभग 125 से लेके 130 के बीच में ही अटैम्प्ट, जिनको कहा जा सकता है कि हाँ एक्यूरेसी के साथ बोल रहे हैं कि इतने मार्क्स हमारे बन रहे हैं। एक एज्यूम बता रहा हूँ क्योंकि आंसर पी की अभी रिलीज़ नहीं हुई है, तो ये क्लियर हो गई। एवरेज स्कोर यही हो रहा है स्टूडेंट है जिन्होंने अटैम्प्ट किया है, लगभग बोल रहे हैं 130 से 135 नंबर हमारे आ रहे हैं, चाहे वो हार्ड शिफ्ट हो चाहे ईजी हो। तो एवरेज मैं बता रहा हूँ आपको, इसी हिसाब से मैं आपको एक कट ऑफ का एक्सपेक्टेड बता रहा हूँ। मैं बोलूँगा नहीं कि फाइनलाइज है, ठीक है, थोड़ा बहुत अंतर ज़रूर मिलेगा, बट हाँ ये ज़रूर कहूँगा कि इससे ज़्यादा बहुत मुश्किल है कि कट ऑफ में ज़्यादा देखने को बढ़ोतरी मिले। तो आफ्टर नॉर्मलाइजेशन मैं आपको बता रहा हूँ, you are category की लगभग एक कह सकते हैं कि 140 हो सकती है मिनिमम अगर हम बात बोले, वैसे तो 145 मेरे हिसाब से जानी चाहिए, और अगर मैक्सिमम बोले तो 150 ही जाएगी SSC CHSL की कट ऑफ के बारे में आपको क्लियर कर रहा हूँ। इसके बाद हम बात करें ईडब्ल्यूएस की, तो देखिए जैसे लास्ट ईयर में कट ऑफ में अंतर 10 नंबर का देखा गया था ईडब्ल्यूएस में, इस बार भी मुझे मानना है मेरा कि 10 नंबर का अंतर रहेगा। तो आप बिल्कुल सेम ऐसे ही कर सकते हैं, 145 आप समझ सकते हैं कि आपका जा सकता है जैसे यूआर कैटेगरी का, तो ईडब्ल्यूएस का 135, मैक्सिमम पर हम जाएंगे तो 140, और इससे 5 नंबर आप घटा भी सकते हैं 130। तो मैं आपको जो आइडियल बता रहा हूँ यूआर की 145, ठीक है, 5 नंबर ऊपर नीचे हो सकते हैं, जैसे मैंने आपको बताया था 140 यूआर की जा सकती है मिनिमम, और मैक्सिमम जा सकती है 150, बट 145 मैं समझता हूँ इतना रहेगा। और इतना भी कम मत समझिएगा, कई लोग ऐसे बोल रहे हैं कि 120 जाएगी 130 जाएगी, ऐसा कुछ भी नहीं है। नॉर्मलाइजेशन फैक्टर बहुत काम आएगा इसमें, तो आप देख सकते हैं वेरिएशन बहुत मिलेगा।
इसके बाद हम बात करते हैं ओबीसी की, तो लगभग 141 के अराउंड रहेगी, क्योंकि ओबीसी और जनरल कैटेगरी में आप कितने भी साल से देख लीजिए ज़्यादा अंतर नहीं देखने को मिलता है कट ऑफ में। तो लगभग मैं बोलूँगा कि 141 बोल सकते हैं, और अगर मैक्सिमम बात करें तो 146 के अराउंड जा सकती है, और हम मिनिमम की बात करें तो 137 के अराउंड जाएगी आपकी ये ओबीसी की कट ऑफ, ठीक है। तीनों के मैंने आपको बता दिया। एससी की बात करें तो आप लगभग 120 मान सकते हैं, जो एक आइडियल के हिसाब से बोल सकते हैं, और अगर हम पाँच नंबर कम करें तो 115 जा सकती है या 125। मैं आपको इसलिए बोल रहा हूँ पाँच नंबर कम और ज़्यादा, क्योंकि वेरिएशन थोड़ा बहुत देखने को ज़रूर मिलेगा, क्योंकि नॉर्मलाइजेशन फैक्टर बहुत अलग से काम होता है। इस बार के आप सभी ने देखे भी होंगे। और एसटी की बात करें तो 110 जाएगी, इसमें पाँच नंबर हम बढ़ा सकते हैं 115, या पाँच नंबर घटा सकते हैं 105। तो ओवरऑल आपको कट ऑफ समझ में आ गई होगी किस चीज़ में मैंने आपको बताया है। अच्छा, एक और इंपॉर्टेंट चीज़ है, अगर किसी को History, Static GK और Vocabulary को लेकर दिक्कत है, क्योंकि मुझे अपने टाइम पे बहुत दिक्कत हुई थी और इनका वेटेज बहुत ज़्यादा है रेलवेज़ के एग्जामिनेशन में, एसएससी में, तो इन सभी का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। मैंने EBOOK बना रखी है, नहीं तो व्हाट्सअप नंबर आपको स्क्रीन पे शो हो रहा होगा, यहाँ से आप मुझे ले सकते हैं मुझसे EBOOK। मैंने इसके ऊपर देखिए बहुत प्रॉपर करके डिटेल में बना रखी है, बहुत लोगों को पसंद आई थी। मैं ये बोलूँगा आपको ल्यूसेंट पढ़ने की ज़रूरत नहीं अगर आप इन टॉपिक को लेकर चल रहे हैं जो मैंने आपको इसके ऊपर बना रखी है, जैसे Static GK और History. कई लोग बोल रहे हैं आगे बनाइए, तो मैं कोशिश करूँगा। तो ये याद रखिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट है। मैंने सारे प्रीवियस ईयर्स एसएससी जो भी एग्जामिनेशन की आप तैयारी कर रहे हैं जिसमें Static GK और History पूछी जाती है, ऑब्वियसली सभी पूछी जाती है, तो सभी के लिए इंपॉर्टेंट रहेगा। टॉपिक वाइज, स्टोरी वाइज और डिटेल में विद प्रीवियस ईयर्स मैंने आपको बता रखा है। तो आप इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा वीडियो के, नहीं तो नंबर आपको मैसेज में शो हो रहा होगा। और जैसा आप कई लोग बोल रहे हैं कि एसएससी के जो इस के एग्जामिनेशन है इसमें कट ऑफ बहुत कम देखने को मिलेगी, तो ये सबकी बेवकूफ़ी वाली बात है। ऐसा बिल्कुल भी नहीं होगा, कट ऑफ बिल्कुल वही रहेगी, क्योंकि देखिए कंपटीशन इसका अच्छा होता है SSC CHSL एग्जामिनेशन में, क्योंकि इसमें सीजीएल वाले भी कम्पीट करते हैं। कोई भी सीजीएल एस्पिरेंट होगा, चाहे कितना ही बड़ा टॉपर होगा, उसने सीएचएसएल का एग्ज़ाम अपनी लाइफ में ज़रूर दिया होता है। मैंने आपको कई बार बोला है, मैंने खुद दिया था SSC CHSL का एग्जामिनेशन, और बेशक मैं सीजीएल की प्रिपरेशन में लगा था, क्योंकि देखिए पैटर्न बिल्कुल सेम होता है और लेवल ऑफ एग्जामिनेशन का आप बोलेंगे तो सीएचएसएल में लेवल थोड़ा बहुत अच्छा होता है, क्योंकि इनके पास एक ही पैटर्न होता है। कहने का मतलब है सीजीएल के प्री के एग्ज़ाम से भी ज़्यादा टफ देखा जाता है सीजीएल जो आपका सीएचएसएल का एग्जामिनेशन है, क्योंकि उनको एक ही बार में क्वालिफाई कराना पड़ता है, क्योंकि टीयर टू तो इसमें होता नहीं है। टीयर टू बस आपका डिस्क्रिप्टिव होता है, जिसमें बच्चे की एलिजिबिलिटी, उसकी राइटिंग स्किल को देखा जाता है, और वो सीजीएल की अलग बात है कि 200-200 नंबर के अलग होते हैं। तो ओवरऑल आपको समझ में आ गया होगा, इसलिए थोड़ा बहुत कंपटीशन ज़्यादा हो जाता है, कट ऑफ ज़्यादा चले जाती है। मैंने आपको दो तीन फैक्टर बताया, सीजीएल एस्पिरेंट इसके अंदर बैठते हैं एग्जामिनेशन में, 90% बोल रहा हूँ मैं आपको, टॉपर तक बैठते हैं इसमें, ठीक है, क्योंकि कोई भी जॉब उनको चाहिए, जॉब सिक्योर करने के लिए लेते हैं। दूसरी बात मैंने आपको बता दिया कि इनको एसएससी को एक ही बार में बच्चे को पूरी तरीके से जज करना है, इसलिए थोड़ा level of examination CGL pre के कंपैरिजन अच्छा होता है सीएचएसएल के प्री के एग्जामिनेशन में। तो ओवरऑल समझ में आ गया होगा, यही मेरे हिसाब से एक्सपेक्टेड है। अब इसमें कुछ वेरी करे तो मैं कुछ कह नहीं सकता।
तो ये मेरे हिसाब से रहेगी कि इससे ज़्यादा नहीं जानी चाहिए, 145 के अराउंड ही रहेगी या 150 मैक्सिमम जानी चाहिए, इससे ज़्यादा मैं नहीं समझता कि कट ऑफ जाएगी, चाहे कितना भी कंपटीशन का लेवल हो जाए। तो आज की वीडियो के लिए इतना ही। वीडियो पसंद आई तो ज़रूर लाइक कीजिएगा और इसको शेयर ज़रूर कीजिएगा। चैनल पर नए तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा। एसएससी से रिलेटेड इंपॉर्टेंट वीडियोस मैं लेकर आता रहता हूँ। तो आज की वीडियो के लिए इतना ही। Thank you.